Non stoichiometric defect. Non stoichiometric defect का बहुत सिंपल सा मतलब है, ये वो डिफेक्ट हैं जो स्टोकियोमेट्री को फॉलो नहीं करते, स्टोकियोमेट्री को डिस्टर्ब कर देते हैं, है ना। और स्टोकियोमेट्री से हमारा मीनिंग क्या है, the ratio of cation and एनायन, इनके रेशियो को डिस्टर्ब कर देते हैं।
anion और कैटायन रेशियो।
जैसे NaCl में, NaCl में हम बार-बार NaCl का ही एग्जांपल लेते हैं। NaCl का ये फॉर्मूला NaCl क्यों है, क्योंकि इसके क्रिस्टल लेटिस में Na plus और Cl minus का रेशियो 1 है। तो यहाँ पर आयनिक सॉलिड्स का जो फॉर्मूला है ना, वो एक्चुअल में कैटायन और, वो कैटायन और एनायन के रेशियो को रिप्रेजेंट करता है, है ना। ये उनका एक्चुअल नंबर नहीं है। जैसे सी एच फोर है, ये तो बेचारा मॉलिक्यूल है, इसका तो साफ है, एक कार्बन और उससे चार हाइड्रोजन कनेक्टेड है, यहाँ पर रेशियो का कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। ये, अ, ओरिजिनल इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, ओके। तो ये रेशियो है, है ना, ये, अ, एनायन और कैटायन का रेशियो इसे बोलते हैं, इसकी आयनिक सॉलिड की स्टोकियोमेट्री। तो ये वाले जो है ना, इनको, इसको डिस्टर्ब कर देते हैं, रेशियो को डिस्टर्ब कर देते हैं बेसिकली, जो वन इस टू वन है इसको, ठीक है। अब ये कौन-कौन से हो सकते हैं, ये एक तो हो सकते हैं मेटल एक्सेस। देखो ध्यान से, इनका जो मीनिंग है ना, वही, वो, ये जो इनका नाम है ना, वही इनका मीनिंग है, ठीक है। मेटल एक्सेस डिफेक्ट, एक है मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट। जाहिर सी बात है मेटल एक्सेस कर देंगे in comparison to the anion, ठीक है, मेटल एक्सेस हो जाएगा, कैटायन एक्सेस हो जाएगा, तो हो गया डिस्टर्बेंस टू द स्टोकियोमेट्री, ठीक है। इसी तरह से मेटल की डेफिशिएंसी कर देंगे तो भी हो गया, ड-, जो रेशियो है, जो स्टोकियोमेट्री है वो डिस्टर्ब हो जाएगी। तो ये दोनों टाइप के जो इफेक्ट हैं, they are non stoichiometric defect, ठीक है, ओके। तो ये सेकंड मेजर कैटेगरी है, ध्यान रखना। एक स्टोकियोमेट्रिक जो डिफेक्ट है वो हम लोग कर ले चुके हैं, ये सेकंड मेजर कैटेगरी है, ओके। यस, अब मेटल एक्सेस डिफेक्ट देखो भाई, दो टाइप के होते हैं। अब हमने पहला लिया है मेटल एक्सेस, है ना, first one out of the two, metal excess, metal deficiency, उसमें मेटल एक्सेस लिया है। मेटल एक्सेस के फिर से दो टाइप हैं। मेटल एक्सेस के कौन-कौन से दो टाइप हैं, एक तो मेटल एक्सेस डिफेक्ट। अब देखो बहुत सिंपल सी बात है, मेटल एक्सेस का मतलब है कि, अ, एनायन के कंपैरिजन में कैटायन, अ, एक्सेस है। तो कैटायन कैसे एक्सेस हो सकता है, दो तरीके से एक्सेस हो सकता है। या तो वहाँ पर एनायनिक वैकेंसी हो, एनायन की वैकेंसी हो और कैटायन की वैकेंसी नहीं हो तो ऑटोमेटिकली कैटायन का या फिर मेटल का एक्सेस हो गया। ये बात समझ में आई। तो पहला टॉपिक क्या है, metal excess defect due to, due to anionic vacancy. तो एनायनिक वैकेंसी यदि है तो वहाँ पर मेटल एक्सेस होगा, ठीक है। दूसरा मेटल एक्सेस कैसे हो सकता है, दूसरा मोड देखो उसका, metal excess defect due to presence of extra cation at interstitial site. Interstitial site पे एक्स्ट्रा कैटायन प्रेजेंट है।
ठीक है, तो भी कैट, जो मेटल है वो एक्सेस हो गया। तो ये दो मेथड हैं जिनसे मेटल एक्सेस हो सकता है। वापस आप लोग देख लीजिए, एक तो metal excess defect due to anionic vacancy, ये हम इसकी बात करेंगे एनायनिक वैकेंसी की, ठीक है। एक है due to extra cation at interstitial size, तो एक्स्ट्रा कैटायन आ गया इंटरस्टिशियल साइज पे तो हो गया एक्सेस, ठीक है, मेटल का। तो ये दोनों मेथड हैं मेटल के, मेटल एक्सेस डिफेक्ट के। ओके, अब इसमें सबसे पहला लेते हैं, वो कौन सा है, metal excess defect due to anionic vacancy, है ना। एनायन की वैकेंसी होगी, समझ लो इसको, एनायन की वैकेंसी होगी, कैटायन की वैकेंसी नहीं होगी, तो ऑटोमेटिकली रेशियो तो डिस्टर्ब हो गया, तो नॉन स्टोकियोमेट्री है, और कैटायन एक्सेस हो गया क्योंकि एनायनिक मिसिंग हो गया तो एक्सेस हो गया कैटायन रेशियो, रेशियो वाइज, तो इसलिए ये हो गया metal excess defect due to anionic vacancy. अब इसको समझ लेते हैं भाई ये है क्या, है ना, ये जो डिफेक्ट है वो है क्या, इसको सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं और उसके बाद इसकी करते हैं बात, ठीक है। तो हम्म, तो किस किस ने ये पढ़ा है, क्या मैं जान सकता हूँ? हम्म, क्या हमारे साथ कोई है जिसने metal excess defect due to anionic vacancy को पढ़ा हुआ है? कोई भी? हम्म, या हम सारे एक जैसे ही हैं? बता दो भाई। ओके
सर पढ़ा है।
ओके, गुड गुड गुड। तो, अ, मेटल एक्सेस जो, अ, डिफेक्ट है, metal excess due to anionic vacancy, इसको हमें बता सकते हो आप?
सर इसके अंदर अ, एक आयन के बदले अगर रिमूव होता है तो उसका प्लेस एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है उसका इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए।
हम्म, ठीक है, ठीक है। अब एक छोटी सी स्टोरी है भाई, है ना, वो सुन लो, ठीक है। आपने एकदम सही बताया, गुड। अब एक छोटी सी स्टोरी है, वो स्टोरी क्या है आ, आ, वो देखते हैं हम लोग। सबसे पहला तो एक चीज ध्यान रखना जो हम बार-बार कर चुके हैं, आयनिक सॉलिड में कोई भी डिफेक्ट हो, कोई भी डिफेक्ट हो, it will always maintain electrical neutrality. Electrical, it will always maintain electrical neutrality. बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी हमेशा वहाँ मेंटेन होगी, है ना। अब जो सारा गेम है ना वो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए है, आप इसको समझ लो बस। सारे गेम में इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए सारी चीजें ऑटोमेटिक होती चली जाती हैं, है ना। तो अब हम ये जो डिफेक्ट है वो देखते हैं, इसका नाम है मेटल excess due to anionic vacancy, ठीक है, ओके। अब ये देखो भाई, एक छोटी सी हमारे पास स्टोरी है। क्या हुआ, हमारे पास एक क्रिस्टल है, वो है सोडियम क्लोराइड का, ठीक है। ये लो भाई, ये हमने एक क्रिस्टल बना दिया, वो बना दिया सोडियम क्लोराइड का। अब हम लोग ये रेंडमली जो क्रिस्टल है ना वो बना रहे हैं। आप इसमें जो आपका जो नॉलेज है किसका, सॉलिड स्टेट का यूनिट सेल लेटिस, वो आप इसमें यहाँ अप्लाई नहीं करेंगे। हम सिर्फ डिफेक्ट को समझने के लिए क्रिस्टल बना रहे हैं। तो ये हमारे पास Na plus है, ये Cl minus है, Na plus और Cl minus, और ये Na plus, ये Cl minus, ये Na plus, ये Cl minus, और ये हो गया Na plus और ये Cl minus, ठीक है। इस तरह से ये आयंस हैं इसमें, है ना, ओके। अब क्या हुआ, ये इसकी सरफेस है देखो, है ना। अब क्या हुआ, हमने इसका हीटिंग किया, किसका, इसका हीटिंग किया, है ना, heating of NaCl in presence of Na vapour, vapour Na vapour की प्रेजेंस में हमने इसको क्या किया, हीटिंग किया। इस क्रिस्टल को जो हमारे पास है, इस क्रिस्टल को हमने Na vapour की प्रेजेंस में हीटिंग किया, तो हुआ क्या, ये हो गया येलो कलर का, it becomes yellow colour. ये लो भाई, येलो कलर का कैसे डेवलप हुआ इसमें, ये तो प्रॉब्लम हो गया, ठीक है। तो ये कैसे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, ये जो metal excess defect, metal excess due to anionic vacancy, ये जो मेटल एक्सेस डिफेक्ट है उसकी वजह से, उस डिफेक्ट की वजह से इसमें कलर आया, किसमें, इस NaCl के क्रिस्टल में। अब वो कलर कैसे आया उसको समझ लो आप लोग, एनायनिक वैकेंसी कैसे क्रिएट हुई उसको समझ लो आप लोग, ठीक है। तो ये हमने क्या हुआ, NaC, Na की वेपर की प्रेजेंस में जैसे इसको हीटिंग किया तो Na यहाँ पर डिपॉजिट हो गया सरफेस पे। आप देख लो जहां पर मैंने Na, Na लिखा है वहां पर Na क्या हुआ, डिपॉजिट हो गया। अब इस Na से इंटरेक्ट करने के लिए क्रिस्टल के बीच में से Cl diffuse होकर के बाहर आया, Cl minus, है ना। ये देखो एक Cl minus को मैं यहां से ये डिफ्यूज करा करके ये यहां पर आया Cl minus, ठीक है। अब ये Cl minus जो है वो इस Na से इंटरेक्ट करेगा। अब Na को क्या करना पड़ेगा, Na को इस Cl minus से इंटरेक्ट करने के लिए Na एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, बताना जरा, Na किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, Na plus में, और एक इलेक्ट्रॉन कर देगा लूज, ठीक है। अब वो साइमल्टेनियसली जैसे ही Cl minus यहाँ आया वैसे ही क्या होगा, Na एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और Na plus में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये जो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा वो इलेक्ट्रॉन वापस डिफ्यूज होकर के कहाँ पहुंच जाएगा, जहां से वो Cl आया है, वो Cl की पोजीशन ऑक्यूपाई कर लेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करनी है क्रिस्टल में। बात समझ में आई कि नहीं आई? नेगेटिव चार्ज जितना भी है क्रिस्टल में उसे Maintain करना है, इसलिए उस एनायन की जो वैकेंसी क्रिएट हुई थी उसको इलेक्ट्रॉन ने फिल कर दिया, इलेक्ट्रॉन वहाँ चला गया ताकि इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी डिस्टर्ब नहीं हो, क्योंकि मैंने शुरू में बता दिया आपको सारा गेम इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए हो रहा है यहाँ, है ना।
Yes sir.
तो यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉन डिफ्यूज होकर के क्रिस्टल में आ रहा है और एनायनिक साइट को ऑक्यूपाई कर रहा है, ध्यान रखना सीएल ने, सीएल ने जहाँ वैकेंसी करी उसको बोलते हैं एनायनिक साइट, ये anionic vacancy, sorry anionic vacancy है ना, यहाँ मैं लिखता हूँ एनायनिक वैकेंसी। तो जो सीएल ने, अ, सी, सीएल माइनस डिफ्यूज होकर के सरफेस पे चला गया, समझ लो इस बात को, सीएल माइनस डिफ्यूज होकर के डिफ्यूजन हुआ यहाँ पर और वो सरफेस पे चला गया, ठीक है। फिर एक इलेक्ट्रॉन डिफ्यूज होकर के वहाँ साइट जो एनायनिक साइट थी, एनायनिक वैकेंसी थी, उसको इसने ऑक्यूपाई कर लिया, किसने, इलेक्ट्रॉन ने। तो अब यहाँ पर क्या बोलेंगे, anionic, anionic vacancy, anionic site या anionic vacancy occupied by, occupied by electron. ये लो, ये सेकंड सिचुएशन है। जैसे ही वो वैकेंसी क्रिएट हुई, इलेक्ट्रॉन डिफ्यूज होकर के वहाँ आ गया, अब वो हो गई anionic vacancy occupied by electron. वो इलेक्ट्रॉन ने उसको ऑक्यूपाई कर रखा है, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करनी है। अब बात सुनो आगे क्या हुआ, कलर कैसे आया, ठीक है। ये जो इलेक्ट्रॉन है, है ना, जैसे ही इस क्रिस्टल, ये क्रिस्टल एक्सपोज हुआ, इस क्रिस्टल पे लाइट, जैसे ही इस, इस क्रिस्टल पे लाइट आई, लाइट गिरी इस पे, वैसे ही क्या हुआ, इस इलेक्ट्रॉन ने, इस इलेक्ट्रॉन ने जो सनलाइट का विजिबल पोर्शन है उसमें से एनर्जी, जो लाइट है, रेडिएशंस हैं, विजिबल रेडिएशंस, उनको एब्जॉर्ब किया। और जैसे ही उनको एब्जॉर्ब किया तो जो कम्प्लीमेंट्री कलर है वो हमें दिखाई दिया। बात समझ में आई? कलर कब दिखता है? कलर बेसिकली हम जो देखते हैं वो कंप्लीमेंट्री कलर होता है, है ना। कौन से कलर का? जो कलर, जिस कलर की रेडिएशन एब्जॉर्ब होती है, ठीक है। तो इस इलेक्ट्रॉन ने किसी पर्टिकुलर कलर की रेडिएशन को एब्जॉर्ब किया, जिसकी वजह से विजिबल रेडिएशन को एब्जॉर्ब किया, जिसकी वजह से ये क्रिस्टल कलर्ड हो गया। तो ये स्टोरी है मेटल एक्सेस डिफेक्ट की। अब यहाँ कुछ बातें हम समझ लेते हैं। सबसे पहले ये मेटल एक्सेस है कि नहीं है, बताओ, मेटल एक्सेस हुआ कि नहीं हुआ? हम्म, सीएल माइनस तो उतने के उतने ही है, एक एक्स्ट्रा एन, एक एन ए प्लस एक्स्ट्रा आ गया।
हुआ सर हुआ।
दूसरी बात, ये नॉन स्टोकियोमेट्रिक डिफेक्ट है, तो क्या यहाँ पर रेशियो डिस्टर्ब हो गया क्या एन ए प्लस और सीएल माइनस का? बताना जरा। नॉन Stoichiometric defect, ये रेशियो डिस्टर्ब हो गया क्योंकि एक एन ए प्लस एक्स्ट्रा आ गया, सीएल माइनस तो उतना ही है बेचारे, ठीक है।
Yes sir.
तो रेशियो यहाँ पर डिस्टर्ब हो गया, तो इसलिए ये है non stoichiometric type of defect. तीसरा और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो कलर किसकी वजह से आया है, किसकी वजह से आया है? क्या यहाँ पर जहाँ पर मैंने स्टार बनाया है उसकी वजह से तो नहीं आया है कहीं? Anionic vacancy occupied by electron, उसी की वजह से आया है ना।
ठीक है, या, या, या फिर, या फिर the electron present in the anionic vacancy, ऐसे भी कह सकते हैं, उसकी वजह से कलर आया है, ठीक है।
Yes sir.
तो ये जो anionic vacancy occupied by electron है, इसकी वजह से कलर आ रहा है, है ना, वो येलो हो गया क्रिस्टल, तो इसको बोलते हैं F centre. Very very important, one mark question, what is F centre? F centre क्या है? Anionic vacancy is occupied by electron, ठीक है, जिसकी वजह से क्रिस्टल में क्या हुआ, कलर आ गया, तो इसको बोलते हैं एफ सेंटर। अब आप बोलोगे सर एफ सेंटर क्या हुआ, कलर आ रहा है तो सी सेंटर बोलना चाहिए, एफ सेंटर क्या है? तो वही एफ, एफ जो है एक पर्टिकुलर लेटिन वर्ड है, कौन सा, फारबेंजेंटर, इसका मतलब होता है कलर, ठीक है, इससे ये लिया गया है एफ सेंटर। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो यहाँ पर दो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, है ना।
Yes sir.
यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो तो ये है कि NaCl की हम लोग हीटिंग करते हैं in presence of Na vapour, तब ये येलो क्यों अपीयर होता है। ये सेम आप क्वेश्चन देखना, PYQ जो शीट है उसमें काफी सारा, कम से कम चार या पाँच बार आपको मिल जाएगा, ठीक है। Why Na, why the crystal of NaCl appears yellow when we heat it in presence of Na vapor, ठीक है। Second, what is F center, define F center, ये वाला क्वेश्चन भी आपको खूब मिला होगा। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बात कर लेते हैं ये और किस किस में होता है, ठीक है। तो NaCl तो भाई हो गया येलो, इसकी वजह से NaCl क्या हुआ, येलो हो गया। और हमारे पास देखो एक होता है LiCl, ठीक है, इसमें भी एक कलर डेवलप होता है, है ना, और, अ, हम्म, एक LiCl है और एक है हमारा यस KCl, ठीक है। अब हम इस चैप्टर को कवर करते हैं, इस टॉपिक को कवर करते हैं वापस वहीं जाकर के जहाँ से हमने शुरू किया था, और वो है ये, ठीक है। अब आप यहाँ समझ लो एफ सेंटर, ये देखो anionic vacancies which are occupied by an unpaired electron known as F center, F center और कलर सेंटर, इनकी वजह से कलर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो फिगर है जहाँ पर मैंने टिक किया है, ये क्या एक्सप्लेन कर रहा है, ये यहाँ पर एनायनिक वैकेंसी है जो occupied by electron, F center, ये एफ सेंटर है आपका, ठीक है। ये इसकी मैकेनिज्म है, ये एफ सेंटर कैसे डेवलप होता है, ये उसकी मैकेनिज्म है, ठीक है, कि Na plus की, अ, प्रेजेंस में हीटिंग करते हैं तो Cl minus diffuse होकर के सरफेस पे आता है, Na plus एक इलेक्ट्रॉन लूज करता है, वो डिफ्यूज होकर के उसकी जगह चला जाता है, हो गई क्रिएट, है ना, एनायनिक वैकेंसी, ठीक है।
तो ये तो हुआ एफ सेंटर वाला। अब these F centres, ये सारी बात हमने कर ली है, है ना, ये सारी बात भी हमने कर ली है, ये सारा हो गया। इन दिस इफेक्ट कलर, हाँ ये बात भी हो गई। अब देखो भाई दो और कौन कौन से हैं NaCl के साथ जिनका वन मार्क्स का क्वेश्चन आता है, वो है एक तो KCl turns yellow, KCl yellow हो जाता है। अब यहाँ पर एक वर्ड लिखा हुआ है लाइलैक। लाइलैक क्या होता है भाई, आपने कोशिश करी क्या इसको फाइंड करने की? लाइलैक, हम्म, ये हमने एनसीईआरटी से लिया है। The KCl turns yellow, yellow, KCl turns violet, sorry violet. तो जो लाइलैक जो वर्ड है आप इसको लिख लो, बेसिकली ये किसको इंडिकेट करता है, पेल वॉयलेट को। पेल वॉयलेट जो कलर होता है ना उसको लाइलैक बोलते हैं। तो आपके जो क्वेश्चन में it may be lilac, it may be pale violet, it may be violet, कुछ भी हो सकता है इन तीनों में से, ठीक है। तो आ, ये के की एक्सेस में इसको हीटिंग करते हैं तो ये वॉयलेट हो जाता है। इसी तरह से एल आई की प्रेजेंस में, एक्सेस ऑफ एल आई की प्रेजेंस में एल आई सी एल को हीटिंग करते हैं तो वो पिंक हो जाता है। तो ये तीन एग्जाम्पल हैं किसके, metal excess defect due to anionic vacancy. Anionic vacancy की वजह से जो मेटल एक्सेस डिफेक्ट है वो, ठीक है। So is it clear? Hmm,
Yes sir.
Okay. अब देखो मेटल एक्सेस हम दूसरे तरीके से करेंगे। मेटल एक्सेस समझ रहे हो ना, मेटल का एक्सेस कैसे करेंगे? Due to presence of extra cation, है ना। अभी तो हमने क्या किया था, एनायन को रिमूव कर दिया, तो sorry anion, sorry cation, anionic vacancy हो गई, है ना, उसकी वजह से कैटायन एक्स्ट्रा हो गया। अब ये क्या है, presence of extra cation, cation he extra presence है, कहां पर, इंटरस्टिशियल साइट पे। ये लो भाई, इंटरस्टिशियल साइट पे यदि एक्स्ट्रा कैटायन आएगा तो मेटल तो एक्सेस होना ही है, बात सही है ना या नहीं है, बताओ जरा। हम्म, तो ये हेडिंग क्या हो गया, metal excess defect due to presence of extra cation at interstitial site, ठीक है। अच्छा, इंटरस्टिशियल का मतलब तो सबको पता है ना? हम्म,
नो सर, नहीं पता।
ओके, इंटरस्टिशियल का, इंटरस्टिशियल का मतलब नहीं पता, वेरी गुड वेरी गुड। तो फिर कल बोलना चाहिए था भाई, कल भी हमने इंटरस्टिशियल वर्ड की बात करी थी। ये देखो, ये हमारा एक पर्टिकुलर क्रिस्टल है, ठीक है, ये लो, ये हमारा एक क्रिस्टल है, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज वाले हैं, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर अब ये पॉजिटिव है ना, तो यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, ठीक है। अब यहाँ वापस पॉजिटिव, निगेटिव, पॉजिटिव और निगेटिव, ठीक है। ये हमारे पास एक क्रिस्टल है, ठीक है, ये सब है ना, ये हमारे पास एक क्रिस्टल है। अब देखो भाई, ये जो, ये जो जगह है जहां पर मैं अभी बना रहा हूं, यहाँ पर ये इंटरस्टिशियल है।
यस सर।
इंटरस्टिशियल का मतलब है the vacant space among the vacant space between the constituent particles. ये देखो, ये जहां मैंने स्क्वायर बनाया वो खाली जगह है ना पार्टिकल के बीच में, हम्म, है तो ये इंटरस्टिशियल है, ठीक है।
यस सर है।
तो इंटरस्टिशियल में यदि कोई एक्स्ट्रा कैटायन प्रेजेंट है तो हो गया ना metal excess due to interstitial, है ना, मेटल एक्सेस हो गया। ये देखो, ये मैंने यहाँ पर कैटायन रख दिया। तो अब देखो इसमें रेशो डिस्टर्ब हो गया ना पॉजिटिव और नेगेटिव का, क्योंकि पॉजिटिव का नंबर ज्यादा हो गया, तो ये नॉन स्टोकियोमेट्रिक डिफेक्ट है।
यस सर हो गया।
और नॉन स्टोकियोमेट्रिक में भी कौन सा है, मेटल एक्सेस डिफेक्ट है, क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज यानी कि मेटल ज्यादा है। और मेटल एक्सेस क्यों है, एनायनिक वैकेंसी की वजह से तो नहीं है, मेटल एक्सेस है due to extra cation at interstitial site. ये इंटरस्टिशियल साइट पे एक्स्ट्रा कैटायन। बात समझ में आई?
यस सर सर हाँ सर आ गई।
तो हाँ
सर मेरे को सर वन मोर बात पूछी सर। सर यहाँ पे मतलब होता है सर होल।
एक मिनट, आ, होल का,
यस सर होल का।
होल, होल, होल की बात करेंगे आज, है ना।
यस सर।
होल, होल वही होता है, आ, होल की बात करेंगे आज, कोई बात नहीं। तो ये हो गया मेटल एक्सेस, है ना, किसकी वजह से, ड्यू टू एक्स्ट्रा कैटायन, ठीक है, कहां पर, एट इंटरस्टिशियल साइट। बात समझ में आई? तो ये इंटरस्टिशियल साइट में एक्स्ट्रा कैटायन की वजह से मेटल एक्सेस डिफेक्ट होता है, है ना। अब इसमें क्या होता है, बहुत सिंपल सी बात है, मेटल एक्सेस तो यहाँ आ गया, लेकिन इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी डिस्टर्ब हुई कि नहीं हुई, बताओ, बताओ, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी डिस्टर्ब हुई कि नहीं हुई? इसमें नंबर ऑफ पॉजिटिव चार्ज ज्यादा हो गया ना, हुआ कि नहीं हुआ, बताओ जरा।
यस सर हो गया।
तो, तो, तो उसको काउंटर बैलेंस करने के लिए, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए नेबरिंग साइट पे एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ जाता है। ये लो, नेबरिंग साइट पे जो इंटरस्टिशियल है ना, वहां एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन भी आ जाता है, ताकि चार्ज जो है वो न्यूट्रलाइज हो जाए। तो इस तरह से ये जो डिफेक्ट है वो है metal excess defect due to extra cation. और इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी कौन मेंटेन करता है, ये इलेक्ट्रॉन आकर के इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करता है। बात समझ में आई? तो इसका फिगर ये आपके सामने है और इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। Yes, now you are very much able to, uh, find it extra cation in the interstitial site. ये ए प्लस देखो, एक्स्ट्रा कैटायन है, इंटरस्टिशियल में प्रेजेंट है। और extra electron to maintain electrical neutrality, electrical neutrality को मेंटेन करने के लिए ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आया हुआ है, ठीक है। तो ये जो डिफेक्ट है ये है metal excess due to extra cation at interstitial positions, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, डिफेक्ट है। अब ये जो डिफेक्ट आया ना, उसकी वजह से देखो क्या-क्या हो गया, है ना, उसकी वजह से क्या-क्या हो गया। तो इसका एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। एग्जाम्पल देखो मेटल एक्सेस डिफेक्ट का कब हुआ, एक ZnO का एग्जाम्पल है। ZnO ये भी कलर का ही एग्जाम्पल है, ठीक है, कलर चेंज होता है यहाँ भी। ZnO white है रूम टेम्परेचर पे, अच्छी तरह से नोट करना इसको। ZnO room temperature पे व्हाइट है, लेकिन जैसे ही हमने इसको हीटिंग करी, है ना, ये क्या हुआ, ये भी येलो कलर का हो गया, ठीक है। क्यों हुआ? क्योंकि इसने it loses oxygen, oxygen lose कर दी इसने, उसकी वजह से ये येलो कलर का हो गया। अब ऑक्सीजन लूज कर दी तो क्या हुआ, मेटल एक्सेस कैसे हुआ वो देखते हैं, ठीक है। ये देखो ZnO को हमने किया हीटिंग, Zn2 plus, ये देखो ऑक्सीजन लूज हो गई। ऑक्सीजन लूज करने से ये जो Zn2 plus है ना, ये एक्स्ट्रा हो गया। हुआ कि नहीं हुआ बताना जरा।
ये Zn two plus extra हो गया बिकॉज़ इसका जो इसका जो पे, पेयर वाला ऑक्सीजन था वो वहाँ से गायब हो गया, तो ये Zn two plus extra हो गया, ठीक है।
Yes sir.
और ये दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हो गए क्योंकि ये जो टू माइनस है ऑक्साइड आयन है, ये O2 में कब कन्वर्ट होगा, जब ये दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा तब ये क्या होगा, O2 में कन्वर्ट होगा, तो ये दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हो गए। तो अब यहाँ पे समझ लो ये कैटायन तो एक्स्ट्रा है जो इंटरस्टिशियल में है, और इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए ये इलेक्ट्रॉन्स हैं जो, जो, अ, नेबरिंग इंटरस्टिशियल साइट को ऑक्यूपाई करते हैं। बात समझ में आ गई। और ये ऑक्सीजन अपना रास्ता नाप लेता है, ये एनवायरनमेंट में चला जाता है, ठीक है। तो अब ये कलर क्यों हुआ, येलो क्यों हुआ? येलो भाई बहुत सिंपल सी बात है, फ्री इलेक्ट्रॉन हो गए ना, ये डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन है, इनकी वजह से ये कलर, अ, कलर अपीयर होगा इसमें, ठीक है। तो, अ, ये इस, इस, अ, इस तरह से ये मेटल एक्सेस डिफेक्ट क्रिएट होता है ड्यू टू एक्स्ट्रा।
सर सर ये तो एनायन में वैकेंसी हुई है।
हाँ बोलो। नहीं, ये, ये, ये नहीं, नहीं, देखो बेसिकली होता क्या है, वापस हम इसका फिगर देखते हैं। ये देखो बेसिकली इस डिफेक्ट में देखो, जैसे ही हमने हीटिंग किया, ठीक है, तो ऑक्सीजन तो अपने इलेक्ट्रॉन छोड़ करके निकल लेता है, ठीक है, और जो उसका स-, जो उस ऑक्सीजन का पेयर वाला जो जेड एन टू प्लस है वो वहाँ से अपनी साइड छोड़ करके लेटिस में, लेटिस का जो इंटरस्टिशियल है वहाँ आ जाता है, है ना, वो वहाँ आ जाता है लेटिस को। तो यहाँ पर एनायन की कोई भी वैकेंसी क्रिएट नहीं होती है, क्योंकि कैटायन भी अपनी लोकेशन छोड़ करके कहाँ आ गया, इंटरस्टिशियल में आ गया। बात समझ में आई? इसलिए एनायन की कोई भी वैकेंसी यहाँ क्रिएट नहीं है, एनायन की पोजीशन यहाँ पर खाली नहीं है, ठीक है। और उसको सेटिस्फाई करने के लिए, उसको इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल, अ, मेंटेन करने के लिए इले-, जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन जो एनायन रिलीज करके गया है वो वहीं रहते हैं क्रिस्टल में ही। तो एक तरह से हम ये कहते हैं कि क्रिस्टल जैसे ही हम इसको हीटिंग करते हैं ना, तो क्रिस्टल जो अपनी स्ट्रक्चर है ना उसको रीऑर्गेनाइज करता है, उसको रीऑर्गेनाइज, जैसे ही ऑक्सीजन चले जाएँगे तो रीऑर्गेनाइज करेगा, तब क्या होगा, अब ये जो एक्स्ट्रा कैटायंस हैं वो इंटरस्टिशियल को ऑक्यूपाई कर लेंगे, ये तो ज-, जा नहीं पाए क्रिस्टल छोड़ करके, तो ये, ये इंटरस्टिशियल को ऑक्यूपाई कर लेंगे और इनकी इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करेंगे वो इलेक्ट्रॉन जिनको इलेक्ट्रॉन जो जिनको एनायन छोड़ के गया है क्रिस्टल में। बात समझ में आई? हम्म,
यस।
तो यहाँ पर रीऑर्गेनाइज होता है, जैसे ही हम हीटिंग करते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल अपनी पोजीशंस को रीऑर्गेनाइज करते हैं और जो एक्स्ट्रा बच जाता है बेचारा कैटायन उसको इंटरस्टिशियल में जाने के अलावा कोई रास्ता नहीं रहता है, ठीक है। तो ये जो excess Z N two plus है, है ना, ये इंटरस्टिशियल साइड में चले जाते हैं और जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कहाँ चले जाते हैं, नेबरिंग इंटरस्टिशियल साइड पर, ठीक है। तो इस तरह से ये, अ, डिफेक्ट हुआ। अब यहाँ पर देखो फॉर्मूला क्या होना चाहिए, Z N, Z N O का जिसमें ऑक्सीजन, अ, चला गया, यहाँ पर फॉर्मूला क्या होना चाहिए, जेड एन बेसिकली एक्स्ट्रा हो गया तो वो उसको हम लिखेंगे one plus x, Z N को क्या लिखेंगे, वन प्लस एक्स ओ। तो ये इसका फॉर्मूला हो गया Z N one plus X और ये ओ। तो जेड एन का नंबर अब यहाँ पर वन नहीं है, it is more than one, It is one plus X, it is more than one. बात समझ में आई? तो रेशियो में यहाँ पर Zn का जो पार्ट है वो इंक्रीज हो गया, ठीक है। तो ये है मेटल एक्सेस डिफेक्ट, है ना, due to extra cation at interstitial. Okay, तो हम्म, अब बात करते हैं मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट की, ठीक है। मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट देख लो भाई, अब मेटल की डेफिशिएंसी होगी, अभी तो एक्सेस हो रहा था नॉन स्टोकियोमेट्रिक, अब होगी डेफिशिएंसी, है ना। डेफिशिएंसी में देखो आ, सबसे पहला पॉइंट है इसका कि ये उन मेटल्स, वो मेटल्स शो करते हैं जिनकी वेरिएबल वैलेंसी होती है। वेरिएबल वैलेंसी का मतलब समझ गए, जैसे आयरन है, आयरन की टू प्लस भी होती है, एफ ई टू प्लस और एफ ई थ्री प्लस भी होती है। ये वेरिएबल वैलेंसी का मीनिंग ये है, है ना, एक ही मेटल एक से ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट को शो करता हो, that is the meaning of variable valency.
Yes sir. Copper.
Okay, तो ये वो मेटल्स, ये डिफेक्ट वो मेटल्स शो करते हैं, है ना। कैसे करते हैं, कभी-कभी क्या होता है, क्रिस्टलाइजेशन होता है ना, तो उसमें कुछ जो कुछ कैटायनिक साइट है ना वो वेकेंट रह जाती है, कैटायनिक साइट वहाँ पर कैटायन आ नहीं पाता। बेसिकली देखो क्रिस्टलाइजेशन होता है ना, तो ज-, जितने भी आयंस है वहाँ पर अवेलेबल हैं वो सारे के सारे, अ, साइट पे पहुँचते हैं और अपनी अपनी पोजीशन को ऑक्यूपाई करते हैं, ठीक है, है ना। और कभी-कभी क्या होता है कि कैटायन अपनी पोजीशन पे पहुँच नहीं पाता, लेट हो जाता है और वहाँ रह जाती है उसकी वैकेंसी, ठीक है। इसकी बात करेंगे नेक्स्ट मीटिंग में।